नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूँ आपके साथ आरजे अंजू। रेडियो न्यूज़ में आज जानिए कि सीएम अरविंद केजरीवाल को जान से मारने की धमकी, देर रात दिल्ली पुलिस के पास आया फोन। जी हाँ, दिल्ली में केजरीवाल को कोई जान से मारने की धमकी दे रहा है और ये धमकी कौन दे रहा है, चलिए जानते हैं। दिल्ली पुलिस जब रात में पेट्रोलिंग कर रही थी उस समय पीसीआर वैन को रात बारह बजकर पाँच मिनट पर एक कॉल आया और इस कॉल में सीएम अरविंद केजरीवाल को जान से मारने की धमकी दी गई है। जी हाँ, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को जान से मारने की धमकी मिली है। दिल्ली पुलिस को कॉल करके यह धमकी दी गई है। जानकारी के मुताबिक पुलिस ने आरोपी की पहचान कर ली है। दिल्ली पुलिस जब रात में पेट्रोलिंग कर रही थी उस समय पीसीआर वैन को रात को बारह बजकर पाँच मिनट पर एक कॉल आया और इस कॉल में सीएम अरविंद केजरीवाल को जान से मारने की धमकी दी गई है। हालाँकि आरोपी की मानसिक हालत खराब बताई जा रही है, ऐसे में पुलिस ने उसे गिरफ्तार नहीं किया। हालाँकि पुलिस ने आरोपी से पूछताछ करने की कोशिश भी की है, लेकिन अभी तक कुछ खास जानकारी सामने नहीं आई है। पुलिस इस बात का भी पता लगा रही है कि कहीं इस धमकी के पीछे ये जो मानसिक रोगी है इसके पीछे किसी और का हाथ तो नहीं है, किसी और समूह का हाथ तो नहीं है, किसी आतंकवादी समूह का। इसके बारे में जांच चल रही है। पुलिस जांच पड़ताल बहुत ही गहरी गहरी छानबीन कर रही है और धमकी भरे कॉल के बाद पुलिस के मामले की जांच तेज हो गई है। पुलिस जुट गई है पूरी अच्छी तरीके से ताकि ये पता लगाया जा सके, क्योंकि पुलिस को ये जानकारी मिली है कि ये जो कॉल किया गया था ये किसी मानसिक रोगी ने किया था, लेकिन हो सकता है कि उसे किसी ने उकसाया हो, पैसे दिए हों, कुछ भी हो सकता है। इसलिए पुलिस ने इसने बहुत हल्के में नहीं लिया है और इसकी जांच पड़ताल चल रही है। इसके बाद पुलिस ने नंबर के आधार पर जांच पर फोन करने वालों की पहचान की। पुलिस ने ये पता लगाया कि जिस नंबर से कॉल आया था वो नंबर कहाँ से था और किसने किया था कॉल। इसके बाद पुलिस जब उसके पास पहुंची तो ये पता चला कि कॉल करने वाला शख्स अड़तीस वर्ष का है और मानसिक रूप से बीमार है। शख्स का इलाज गुलाबी बाग में चल रहा है। लेकिन जैसा कि आपको मैंने बताया कि पुलिस ने इस घटना को हल्के में नहीं लिया है, क्योंकि आखिर दिल्ली के मुख्यमंत्री को इस तरह का धमकी भरा कॉल आया है तो ये कोई साधारण बात तो नहीं हो सकती है, इसलिए पुलिस पूरी तरह से जुटी है ये जानने में कि कहीं इसके पीछे किसी और का हाथ तो नहीं। तो हमारे साथ बने रहिए, आज बस इतना ही। अगली बार हम आपको कुछ और नई खबरों के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।